राहुल गांधी के बयान पर लगातार वार पलटवार चल रहा है और ऐसे में राहुल गांधी के बयान को लेकर एक तरफ विपक्ष उनका साथ दे रहा है तो bjp लगातार उन्हें घेरती नजर आ रही है। ऐसे में पूर्व केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी से हमारे सहयोगी आनंद ने खास बातचीत की, सुनवाते हैं आपको।
हमारे साथ बात करने के लिए bjp के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी साहब हैं। सर, कल आपने राहुल गांधी का जो कि लीडर ऑफ अपोजिशन है उनका बयान देखा, क्या प्रतिक्रिया है उस पर?
देखिए, मोदी जी पर प्रहार की बकैती ने हिंदुत्व पर जिस तरह का को प्रहार करने की कोशिश की है, वो उससे बेवकूफ़ी से ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते। अभी मोदी जी पर प्रहार की बेवकूफ़ी अगर हिंदुत्व से पंगा लेने की बेवकूफ़ी हो जाए तो इसी को कहते हैं कि सिर मिटाते ही ओले पड़े। अभी तो एलओपी बने हैं और पहले ही दिन उन्होंने सेल्फ गोल कर दिया। मोदी बैशिंग की अगर उनकी सनक है और वो हिंदुत्व बैशिंग की साजिश में बदल जाए तो इसका आप आसानी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनका जो सामंती अहंकार और घमंड है वो सिर चढ़ के बोल रहा है उनके।
सर, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं अखिलेश यादव, उन्होंने ईवीएम पे एक बार फिर वार किया है। उन्होंने कहा कि मैं अस्सी की अस्सी सीट जीत जाऊं तब भी ईवीएम पर भरोसा नहीं करूंगा।
देखिए, ईवीएम विलाप मंडली का समय-समय पर इस तरह का रुदाली रिहर्सल चलता रहता है, लेकिन उनको एक बात समझना चाहिए कि इसी ईवीएम ने अभी एलओपी उनको बना दिया है, इसी ईवीएम ने कई बार उनकी सरकारें भी बनाई हैं, तो कम से कम जो है वो लोगों में जो भय और भ्रम का माहौल पैदा करने की कोशिश करते हैं वो उससे दूर होना चाहिए।
सर, मेरा आखिरी सवाल यह है कि राहुल गांधी ने कल अपने बयान में यह भी कहा है कि जो अग्निवीर योजना है वो बच्चों के लिए यूज एंड थ्रो पॉलिसी के तौर पर है।
देखिए, जब इनके पास नंबर आधे थे यानी 50 के इर्द गिर्द थे तो ये जो है वो नो बॉल करते थे। अब जब 100 के करीब आ गए हैं, 99 के करीब आ गए हैं तो सेल्फ गोल कर रहे हैं, तो करने दीजिए।
हमसे बात करने के लिए बेहद ही शुक्रिया सर। कैमरामैन भूषण कुमार के साथ मैं आनंद कुमार सिंह, न्यूज़ इंडिया, दिल्ली।